सेहत बनाने के लिए भी बहुत सारे हमारे युवक और युवतियों ने पूछा है कि किस तरह से सेहत बने, और आजकल जिम एक फैशन भी बन गया है और सेहत बनाने का जुनून भी अच्छी बात है। और मैं ये देख रहा हूँ कि जितने दिन से हम वार्ता कर रहे हैं, जो पूछने वाले मेरे भाई बहन हैं, युवा और युवतियाँ की संख्या बहुत ज़्यादा है। Facebook पर और हमारे साइट्स पर भी मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा संख्या है। तो आप सबके लिए मेरा कहना है, Patanjali का च्यवनप्राश एक सस्ता, सुंदर, संपूर्ण टॉनिक, क्योंकि उसके अंदर वो सारी औषधियां हैं। च्यवनप्राश को इवन आप चटनी की तरह भी खा सकते हैं। च्यवनप्राश को रोटी में लगा करके जैसे जैम लगाते हैं वैसे रोल करके भी खा सकते हैं। च्यवनप्राश को दूध से भी खा सकते हैं। च्यवनप्राश को कैसे भी खा सकते हैं। प्रयास करिए कि दो चम्मच च्यवनप्राश चौबीस घंटे में आपके उदर में चला जाए। ये बहुत ही लाभकारी है। और जैसे आपको ज़्यादा सर्दी लगती है, ज़्यादा ठंड लगती है, ज़्यादा कमजोरी फील होती है, तो थोड़ी सी मात्रा में शिलाजीत उसको दूध में डाल करके थोड़ी थोड़ी मात्रा में ले लीजिए। दो चीज़ें, जो थोड़े दुबले हैं, कमज़ोर हैं, वो लोग एक चम्मच अश्वगंधा का पाउडर सुबह और शाम को, इतना ही आपको सेवन करना है। बाकी जो रूटीन में दैनंदिन जिस आहार का आप सेवन करते हैं उस आहार का आप सेवन करिए, सेहत आपकी अच्छी हो जाएगी और सब तरह से आपको इससे ताकत मिलेगी, दिमागी, शारीरिकी और अंदरूनी और हर तरह की। तो ये आप करिए, ये निरापद है, ये आयुर्वेदोक्त है, यह शास्त्रोक्त है।